हेलो फ्रेंड्स, आज का विषय है जीएसटी रिटर्न्स के बारे में। आपने पढ़ा और सुना होगा कि सरकार 1 अक्टूबर 2020 से जीएसटी रिटर्न्स में नया बदलाव करने जा रही है, लेकिन इस बारे में अभी तक कोई नोटिफिकेशन या सर्कुलर गवर्नमेंट की तरफ से नहीं आया है। अब सरकार ने स्पष्ट कर दिया है कि ऐसा कुछ भी फ़िलहाल अभी नहीं हो रहा है। यह अवश्य है कि मौजूदा जो रिटर्न फाइलिंग का सिस्टम है इसमें कुछ अपडेट किए जाए, लेकिन इस बारे में भी अभी सरकार की तरफ से कोई नोटिफिकेशन या सर्कुलर कोई जारी नहीं हुआ है। अभी सिर्फ चर्चा है कि एक नया जीएसटीआर फार्म वो इंट्रोड्यूस हो सकता है। अभी प्रेजेंटली जो टैक्स पेयर्स हैं उनकी रिटर्न फाइलिंग जीएसटी में कैसे हो रही है, तो उसमें सब क्या है, एक अपन जीएसटीआर वन फाइल कर रहे हैं, मंथली क्वार्टरली जो भी मोड उन्होंने ऑप्ट कर रखा है जो जिसके लागू है, और इसके अलावा महीने की अपन जीएसटीआर थ्री भी फाइल कर रहे हैं। अब मुद्दा सिर्फ इतना सा है कि जो रिटर्न्स अपन फाइल कर रहे हैं उसमें आप जीएसटीआर वन में डिटेल दे रहे हैं कि जो आपने बी टू बी सेल करी है या बी टू सी सेल करी है उसकी आप डिटेल आपकी जीएसटीआर वन में डालते हैं। अब जिसको भी आपने रजिस्टर्ड टैक्स पेयर्स को बी टू बी के अंडर में सेल आपकी रिकॉर्ड की है वो डेटा ऑटो पॉपुलेटेड होके उसके जीएसटीआर टू ए में वो सारी डिटेल्स रिफ्लेक्ट होती है और वो वहाँ से देख सकता है कि किस किस बंदे से उसने परचेज जो करी है वो उन्होंने। अब G S T R two A में जो ऑटो पॉपुलेटेड डेटा आ रहा है तो इसका सब सबसे सही तरीका ये है कि जब आप अपना G S T R two A view करते हैं तो उस समय आप ये चेक कर लें कि जितनी भी आपने जीएसटी पे करके आपका जो आईटीसी बनता है वो प्रॉपर उसमें रिफ्लेक्ट हो रहा है या नहीं हो रहा है। यदि किसी भी पर्सन का ऐसा कोई डिटेल है वो उसमें नहीं आ रहा है तो आप उससे ये कहें कि साहब आप आपका जी एस टी आर वन या तो उसने फाइल नहीं किया है या उसने फाइल किया है तो आपके जो क्रेडिट आनी चाहिए वो नहीं आ रही, तो आप उसको इन्फॉर्म कर दें ताकि नहीं किया है तो वो अपना G S T R one कर ले, और यदि उसने गलत फाइल कर दिया है जो आपको गुड्स बेचा है वो उसके पास नहीं आ रही डिटेल तो उसको अमेंड कर दे, तो प्रॉपरली आपका G S T R two A में वो सारा I T C आप क्लेम कर पाएँ और आपको रिफ्लेक्ट हो जाए।
अब थ्री बी में आप क्या डाल रहे हैं? थ्री बी में सिर्फ आप आपकी आईटीसी जो आप क्लेम कर रहे हैं वो आप सीधा सीधा अमाउंट उसमें डाल रहे हैं कि कितना आपने टोटल है वो परचेज किया है, टैक्सेबल वैल्यू कितनी थी उसकी, कितना आईटीसी आप क्लेम कर रहे हैं, चाहे वो सीजीएसटी का है, चाहे वो एसजीएसटी का है, चाहे आईजीएसटी का है। अब सरकार के सामने जो समस्या है वो है कि ऐसा कोई मैकेनिज्म अभी है क्या कि जो आप G S T R three B में डिटेल्स डाल रहे हैं उसका वो वेरिफिकेशन कर सके। सरकार का सीधा सा आ, मानना है कि जो आप G S T R one में दे रहे हैं उसमें जो आपकी लाइबिलिटी है जीएसटी पेमेंट करने की वो प्रॉपर तरीके से बुक हो जाए, प्लस जो आप G S T R three B में डिटेल्स डाल रहे हैं यानी कि आईटीसी का क्लेम कर रहे हैं वो प्रॉपर वे में उनको आ जाए। अब थ्री बी में जो आपने आईटीसी क्लेम करी है वो क्या है, सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म है। जो आपने डिक्लेयर कर दिया गवर्नमेंट उसको सही मान रही है कि साहब जो आपने आईटीसी इसमें क्लेम कर लिया वो सही है। लेकिन मैकेनिज्म ये आप भी जानते हैं, हम भी समझते हैं, इस पर काफ़ी चर्चा भी हुई है कि साहब जो भी सेल्फ डिक्लेरेशन है उसमें ऐसा कोई मैकेनिज्म है या नहीं है कि यदि किसी ने मनमर्जी से आईटीसी क्लेम कर लिया है तो उसको रोकने का क्या तरीका है, कर की चोरी कैसे रोकी जा सके। तो सरकार का तो प्राइम कंसर्न यही है कि साहब जो आप G S T R one में डिटेल डाल रहे हैं वो आप सही तरीके से डाल दें, जिस जिनको आपने बी टू बी सेल है, आपकी जो बी टू सी सेल है वो प्रॉपर तरीके से आप उसमें अपडेट कर दें और आपकी I T उसकी जीएसटी की लाइबिलिटी वहाँ पे फिक्स हो सके। और दूसरा जो आप आईटीसी क्लेम कर रहे हैं वो प्रॉपर तरीके से आप क्लेम कर लें, सही क्लेम कर लें। तो अभी जो भी आईटीसी आप बुक कर रहे हैं वो आप टू ए में देखते हैं कि साहब टू ए में आपके पास कितनी आ रही है, लेकिन यदि कोई मिसमैच है टू ए और थ्री बी की आईटीसी में तो उसको कैसे किया जाए। तो इसके लिए चर्चा ये है कि एक G S T R three B जो है इसमें अपन एक टू बी का फॉर्म एक इसमें इंट्रोड्यूस कर दें तो टू बी में क्या होगा साहब, टू बी में ये होगा कि जो अभी G S T R two में आ रही है डिटेल्स वो आपका I T C G S T R two B में दिखे। टू बी में जो आपकी I T C R आ रही है, अभी क्या है कि टू ए का auto populate data three B में नहीं होता है, लेकिन G S T R two B में जो आपका ऑटो पॉपुलेटेड डेटा है वो आपके थ्री बी में, तो जो थ्री बी में आपका ऑटो पॉपुलेटेड डेटा है जो आपको G S T R two B में दिखेगा वही आप आईटीसी क्लेम करें। लेकिन दोस्तों अभी ये सिर्फ चर्चा है, सरकार की तरफ से ऐसा कोई नोटिफिकेशन या सर्कुलर जारी नहीं हुआ है।
कि ये बदलाव है वो एक अक्टूबर से आने वाला है। जब भी कोई यदि सर्कुलर या नोटिफिकेशन नया आता है तो इस चैनल के माध्यम से आपको अपडेट कर दिया जाएगा। अभी हाल फिलहाल वही सिस्टम जो अभी तक फॉलो होता आ रहा है वही फॉलो होना है। और अक्टूबर में अभी जैसा कि आप देख ही रहे हैं, थोड़ा समय भी है, अगस्त और सितंबर लगभग दो महीने फुल मंथ्स का टाइम अभी है। तो जैसे ही कोई अपडेट आती है तो हम लोग आपके साथ इसको शेयर करेंगे। बाकी फंडा सरकार का इतना सही है कि जो नया सिस्टम इंट्रोड्यूस भी होगा तो जो आईटीसी क्लेम हो रहा है उसको क्रॉस वेरीफाई, क्रॉस मैच किया जा सके कि ये जो डेटा जो भी बंदा, जो भी टैक्स पेयर है वो अपना आईटीसी क्लेम कर रहा है वो प्रॉपर है या नहीं है। तो सिर्फ G S T R two B की अभी चर्चा है कि एक कड़ी और फॉर्म की इसमें जुड़ेगी। मौजूदा जो सिस्टम आपका G S T R returns का है उसी को अपडेट किया जाए, उसी को थोड़ा एडवांस कर दिया जाए। नया बदलाव अभी फ़िलहाल कोई आता हुआ नहीं दिख रहा है। सिर्फ ये एक फॉर्म इंट्रोड्यूस किया जा सकता है जो कि two A, G S T R two A और G S T R three B के बीच की कड़ी होगा। टू ए की ऑटो पॉपुलेटेड डिटेल जो बंदा जी एस टी आर वन में अपने फाइल करता है वो G S T R two B में आपको शो हो जाएगी, और जो आपकी G S T R two B में जो डेटा आ रहा है वो ऑटो पॉपुलेटेड होके G S T R three B में चला जाए। आपको अपनी तरफ से उसमें कोई भी डेटा नहीं डालना पड़े। G S T R three B, G S T R three B आपका जो ऑटो पॉपुलेटेड डेटा है उसी के बेस पे आपकी G S T R three B तैयार हो जाए। आपको अपनी तरफ से अलग से इसमें डेटा कुछ नहीं डालना पड़े। लेकिन ये सिर्फ फ़िलहाल चर्चा है, सरकार की तरफ से ऐसा कोई नोटिफिकेशन या सर्कुलर अभी इशू नहीं हुआ है। अब दूसरी बात इसमें यह है कि जो G S T R two B में आपके ऑटो पॉपुलेटेड डिटेल्स आएगी, इसमें एक पेच है। इसमें पेच ये है कि जो आप G S T R one file कर रहे हैं टैक्स पेयर्स, यदि किसी ने क्वार्टरली मोड ऑप्ट कर रखा है तो जब तक वो अपनी quarterly G S T R one submit नहीं करेगा, फाइल नहीं करेगा, तब तक वो आपके G S T R two B में कैसे रिफ्लेक्ट करेगी। अब जब तक G S T R two B में आपके रिफ्लेक्ट नहीं करेगी तो आपकी G S T R three B में डेटा आपका ऑटो पॉपुलेट नहीं होगा, और जब थ्री बी में ऑटो पॉपुलेट नहीं होगा तो आपकी I T C का क्लेम है वो होगा किस तरीके से। तो या तो सरकार ये करे कि साहब जी एस टी आर वन है वो हर महीने ही फाइल हो, इसमें जो क्वार्टरली का ऑप्शन है वो हटा दिया जाए ताकि हर महीने बंदा अपनी G S T R one file करे और वो डेटा और चला जाए आपके G S T R two B में, और G S T R two B का डेटा आपके ऑटो पॉपुलेट होके थ्री बी में रिफ्लेक्ट हो जाए। जब तो मैकेनिज्म ठीक है। दूसरा तरीका है कि G S T R three B इसको क्वार्टरली कर दिया जाए, लेकिन दोस्तों थ्री बी क्वार्टरली करने पे सरकार का जो रेवेन्यू है, जो टैक्स का कलेक्शन है, वो डेफर हो जाएगा, पोस्टपोन हो जाएगा थ्री मंथ्स के लिए। क्योंकि जब बंदा अपनी थ्री बी भरेगा तभी तो उसकी लाइबिलिटी का पता लगेगा कि इतनी उसकी नेट टैक्स की लाइबिलिटी बन रही है जो उसको पेमेंट करना है। तो जो अभी पेमेंट हो रहा है उसमें डेफरमेंट आ जाएगा टैक्स। तो जो ये टैक्स का डेफरमेंट है ये सरकार अभी जहाँ की रेवेन्यू का कलेक्शन, जीएसटी कलेक्शन आपने पढ़ा सुना होगा कि वैसे ही कम है, कोरोना काल से पहले का जो जीएसटी कलेक्शन है अभी तक वहाँ तक सरकार नहीं पहुँच पाई है, उतना जीएसटी कलेक्ट भी अभी नहीं हो पा रहा है। तो सरकार क्या इस तरीके का कोई फैसला ले सकती है कि वो जो टैक्स कलेक्शन से रेवेन्यू है उसको पोस्टपोन कर सकें? तो अभी फ़िलहाल के लिए दोस्तों ऐसा कुछ भी सरकार करने नहीं जा रही है। बाकी यदि जो भी इंफॉर्मेशन लेटेस्ट इस बारे में अपडेट आता है वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। दोस्तों वीडियो ध्यान से देखने के लिए धन्यवाद आपका। चैनल से जुड़े रहने के लिए प्लीज़ चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें और जो बेल आइकन है उसको प्रेस कर दें, तो जो भी आने वाले वीडियोज़ है उसके नोटिफिकेशंस आप तक समय से पहुंचते रहें। आपके सपोर्ट और आपकी व्यूइंग के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका। मिलते हैं किसी अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद आप सभी का। चैनल से जुड़े रहिए।